ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्न हमारे यूटुब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मेंदर शास्त्री, आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल, यह राशीफल है दो मई 2023 मंगलवार का दिन है, वेशाक माह के शुकलपक्ष की ड्वादशी थी थी, उत्रा फालगुनी नामक नक्षत्र होगा तथा कन्या राशी में चंद्रमा बिराजित रहेंगे, दिशासूल की अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में होंगे, इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा, अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो, तो गुड़ करके यात्रा औरंब कर सकते हैं राहुकाल जो कि दो पहर तीन बजे से शुरू हो करके साड़े चार बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक का रिक्रम आपको समपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई चेत्रों में माना जाता है और कई चेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिहम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की मेंस रासी में वहीं चंद्रमा की दिहम बात करें तो वो कन्या राशी में होंगे इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार वरशब करक कर्या वरश्चिक मकर एवं कुम्ब ये छे राशियां सब से दिख भागिशाली रेने वाली है कारिक्षेत्र में उन्नती और प्रगती के उत्तामाउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं जो भी काम जो भी जुम्बडारी इनको मिलेगी उसको पूरी इमानदारी से ये निर्वहन करेंगे और उसमें फाइदा भी इनको देखने को मिलेगा अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंट तक जरूर देखिएगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस समय आपकी सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भैरुपूर सद उपयोग करे रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविष्य शंबंदी महत्पूर्ण योजनाय बनेगी प्रापटी या पैत्रिक संपत्ती संबंदी कोई कार्यदी रुकावट आ रहा है तो उसकी रुकावटे समाप्त हो जाएगी भाईयों तथा मित्रों से वैचारिक मधवेद उत्पन नहों सकते हैं इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशबरासी की राजनितिक तथा सामाजिक कारियों के परती आपका रुजान ब जाएगा विद्यार्थियों को अपनी पड़ाई के प्रती गंभीर रहना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप छट के उपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आ तथा एक नई उर्जा का प्रबाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्थाओं संबंदित महत्वपूर्ण नेने लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है लेकिन कोई भी कार्य भावकता वश बिलकुल न करे बुद्धि मत्ता तथा चतुराई से आपको प् कराशीगी आज कुछ महत्वपूर्ण तथा उच्पदासीन व्यक्तियों के साथ आपका समय व्यतित होगा इसे आपके मैं सम्मयन में व्रद्धि होगी तथा नई उपलब्दी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय विरोधी भी आपके व्यक्तित्व के समक्ष हतियार ड तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक माच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंख रासी की घर के बदलाव अथवा नवीनी करण संबंदी योजनाई तयार होगी इन योजनाओं को कारी रूप देने में आपक कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंगे वो आगी चल करके आपको अच्छा फाइडा देगा और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपक तो होगी रिस्तेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी वा सूजबूच की तारीफ होगी किसी भी प्रकार की कागजी कारवाई करते समय बहुत अधिक सावधानी बरते चोटी सी गलती से बहुत अधिक धन हानी हो सकती है बहतर होगा कि इन गतिविधियों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी योजनाओं को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाय को हरी सबजी आ हरी घांस खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित ह आपका भाजिशाली अंक जो कि छे होगा भाजिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की आवाज को अवश्य सुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबू तता सोच विचार की इक्रमता प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा मैंगलिक कारिक्रम संपन्न होने की योजना बनेगी तथा रिस्तदारों की आबाजाही आपके घर में बने रहेगी आपकी लापरबाही की वज़े से किसी नजदी की रिस्तदारों के साथ संबंद आपके खराब हो सकते ह इसलिए बहुत अधिक चोकणना रहने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा को नजर अंदाज न करे उपाई के रूप में चावल का डान गरीब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली र रुतबा भी बढ़ने वाला है इस समय अपने लक्ष के प्रती आप पूर्ण रूप से एकागर चित था गंभीर रहे सफलता आपका अवश्य ही प्राप्त होगी वहन खरीदने की योजना यदि आप बना रहे हैं तो कुछ समय के लिए इस्तगित आपको करना चाहिए और आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक साथ होगा भाग्यशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की आपको शारीरिक तथा मानसिक शुकून पाने के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविदियों में कुछ समय व्यतीत करना होगा प्रापर्टिय अथा वाहन की खरित फरोक्त संबंदी योजना आप बना सकते हैं और घर का नव निर्मान या फिर सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं घर में किसी व्यक्ति विशेश से आपका विचारिक मद्भेद उत्पन हो सकता है ध्यान रखे सावधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं म मनोवांचित परिनाम की प्राप्ति होगी जिससे उनका होसला और आत्मेश्वास और अधिक बढ़ेगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्भराशी की इस समय ग्रह गोचर आपके मनोबल तथा आत्मेश्वास को बढ़ाएंगे सामाजिक रूप से मान सम्मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी आपको उपलबधियां प्राप्त होगी सुम्मितवा आदर्श बना करके रखना आती आवश्यक है आर्थिक रूप से कुछ परिशानिया उत्पन होने से चिंता रहेगी परन्तु यह तात्का लिखे इसलिए ज़्यादा परिशान होने क्या उशकता नहीं है कुछ समय बात सब कुछ ठीक ठाक और सामन्य हो जाएगा कारोबार में आपको फाइदा होगा धनलाब होगा यदि आप लगन तथा एकाग रिचित और महनत से यदि काम करेंगे तो आगे चल करके नए कार्य से आपको अच्छा फाइदा होगा उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में यदि आप सिंदूर और लाल फूल तथा एक नारियल चड़ाए तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की दिन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रूची पूर्ण कारियों में आप समय वतीत करेंगे इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी पारिवारिक महोल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से खुशी भरा समाचार आपको मिल सकता है और उपाई के रूप में पीले चंदन का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न साधर धन्यवाद